हेलो स्टूडेंट, @education24 में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको ba 2nd year के 4th semester में आपका जो सब्जेक्ट है english लिटरेचर, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से पता चल सके। और जो भी स्टूडेंट ba 2nd year के अंदर है, जिनका 4th semester के एग्जाम चल रहा है या फिर 4th semester के एग्जाम चलने वाला है, वो लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर उनको किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए, ताकि आपके कमेंट के अनुसार मैं आपको क्वेश्चन पेपर दे सकूँ। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, write in brief on expansion techniques of translation, write in brief on expansion techniques of translation. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, what do you mean by calque or loan translations, what do you mean by calque or loan translation. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, what is content management systems, what is content management systems. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, is alignment software, what is alignment software. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, describe the climax of the novel, describe the climax of the novel. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, what is the importance of rally in the home and the world, what is the importance of rally in the home and the world. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, discuss the various philosophies of Saint Kabir, discuss the various philosophies of Saint Kabir. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, write a note on Kabir, write a note on Kabir. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, what are Kabir Das many literary works, what are Kabir Das many literary works. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, who were five women who were with Uttara, who were five women who were with Uttara. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, Kanyadan meaning and the Hindi deities, Kanyadan meaning and the Hindi deities. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, what point of view Sukhatme gives about motherhood, what point of view Sukhatma gives about motherhood. तो ये टोटल आपके बारह क्वेश्चन हो गए जो आपसे अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, what can be translated, what are the objective of translation, what can be translated, what are the objective of translation. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, what are culture universal, what are culture universal. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, what is terminology management software, What is terminology management software. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, what are benefits of technological and machine translation through mobile and computer. What are benefits of technological and machine translation through mobile and computer. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, justify the significance of the title of the novel the home and the world. Justify the significance of the title of the novel the home and the world. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, write a note on the partition of India and the communal right between Hindu and Muslim. Write a note on the partition of India and the communal right between Hindu and Muslim. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, give the summary of the poem Aasu by Jaishankar Prasad. Give the summary of the poem Aasu by Jaishankar Prasad. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, write a short note on R N Tagore. Write a short note on R N Tagore. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, write a brief note on the conversation among the passengers in the compartment. Write a brief note on the conversation among the passengers in the compartment. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, what does Devi say with reference to the government's attitude towards the tribal people. What does Devi say with reference to the government's attitude towards the tribal people. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, who was Mahasweta Devi. Who was Mahasweta Devi. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, आधे अधूरे highlights emptiness in life discuss. आधे अधूरे highlights emptiness in life discuss. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, what the writer Vijay Tendulkar wants to convey through his drama. What the writer Vijay Tendulkar want to convey through his drama. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदह क्वेश्चन दिया हुआ है, what are the charges against Benare that make her accused. What are the charges against Benare that makes her accused. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पंद्रह क्वेश्चन दिया हुआ है, write a note on the title of the play silence the court is in session. Write a note on the title of the play silence the court is in session. ये टोटल आपके पंद्रह क्वेश्चन हो गए जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, role and importance of translation in a multiculturalism society. Role and importance of translation in a multiculturalism society. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, write a short note on mechanical translation. Write a short note on mechanical translation. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, write a critical appreciation or summary by the home and the world. Write a critical appreciation or summary by the home and the world. अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, write the condition and status of women in India with the help of Pritam in Pinjar.
Write the condition and status of women in India with the help of Pritam in Pinjar. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, discuss Asu as an elegy. Discuss Asu as an elegy. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, what is the message of Kabir for society and people through his poem. What is the message of Kabir for society and people through his poem. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, how does the story Amritsar Aa Gaya present the communal feeling and tension of the time of the partition of India. How does the story Amritsar Aa Gaya present the communal feeling and tension of the time of the partition of India. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, contrast Zalim with collector Singh, do they illustrate different male identities. Contrast Zalim with collector Singh, do they illustrate different male identities. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, write the summary of Mahasweta Devi's after Kurukshetra and Nishadin. Write the summary of Mahasweta Devi's after Kurukshetra and Nishadin. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, write the summary and critical appreciation of Mohan Rakesh Aadhe Adhure novel. Write the summary और critical appreciation of Mohan Rakesh Aadhe Adhure novel. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, give a critical review of Kanyadaan. Give a critical review of Kanyadaan. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, write a note on the title of the play silence the court is in a session. Write a note on the title of the play silence the court is in session. तो टोटल आपके बारह क्वेश्चन हो गए जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन तीनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं यहीं पे स्किप करता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।